अगर आप भी अपनी स्किन को हेल्दी रखना चाहते हो और ये चाहते हो कि आपकी स्किन लंबे समय तक जवां दिखाई देती रहे तो आज की रेमेडी आपके लिए है। आज की रेमेडी हमारी स्किन के लिए प्रॉपर मील है।
हमारी स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग बनाए रखने के लिए मॉइस्चराइज़र बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। बस हमें इस बात का पता होना चाहिए कि अगर हमारी स्किन ड्राई है तो हमें कौन सा मॉइस्चराइज़र लगाना है और अगर हमारी स्किन ऑयली है तो हमें कौन सा मॉइस्चराइज़र लगाना है। आज मैं भी आप सभी के साथ एक मॉइस्चराइज़र की रेमेडी शेयर करने आई हूँ। मैं आपको वीडियो में बताऊँगी कि अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपने क्या ऐड करना है, क्या स्किप करना है। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपने क्या ऐड करना है जिससे आपकी स्किन के अंदर नमी बनी रहे। जब हमारी स्किन के अंदर नमी बनी रहती है तो हमारे चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ और फाइन लाइंस भी देरी से आती हैं। इसीलिए मैं आपको अपनी हर वीडियो में बोलती हूँ कि फेस वॉश करने के बाद अपनी स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर करें ताकि आपकी स्किन हेल्दी तो बने, इसके साथ साथ आपकी स्किन के ऊपर चमक रहे, आपकी स्किन प्लम्पी प्लम्पी दिखाई दे, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, मुलायम और चमकदार दिखाई दे। मेरी यूट्यूब फैमिली को मेरी तरफ से प्यार भरी नमस्ते। आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। तो हम मॉइस्चराइज़र को कैसे बनाएंगे इसकी जानकारी ले लेते हैं हम अपनी वीडियो में।
तो चलिए अपना मॉइस्चराइज़र बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे आधा कटोरे से थोड़ा सा कम gulab jal. आप ज़्यादा भी ले सकते हो, आपने जितना बनाना है आप उतनी क्वांटिटी में ले लीजिए। gulab jal बेसिक इंग्रेडिएंट है। gulab jal हमारे मॉइस्चराइज़र का बेस है, इसलिए इसे ऑयल स्किन वाले भी लेंगे और ड्राई स्किन वाले भी लेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी तीन कैप्सूल विटामिन ई ऑयल के। जिन लोगों की ड्राई स्किन है वो half spoon vitamin E oil का लेंगे और जिन लोगों की स्किन ऑयली है वो दो कैप्सूल विटामिन ई ऑयल का ले लीजिए। ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ lavender essential oil. Lavender essential oil का हम लेंगे चौथाई चम्मच। ठीक है, ऑयली स्किन वाले भी इसको ऐड करेंगे और जिनकी स्किन ड्राई है वो भी इसको ऐड करेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चौथाई चम्मच ग्लिसरीन। जिन लोगों की स्किन ऑयली है वो ग्लिसरीन ऐड नहीं करेंगे और जिन लोगों की स्किन ड्राई है वो ग्लिसरीन को ज़रूर ऐड करें। जिन लोगों की स्किन एक्सट्रीम ड्राई है वो इसमें चौथाई चम्मच कोकोनट ऑयल का भी ज़रूर ऐड करें। कोकोनट ऑयल हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, वो वो हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, हाइड्रेट करता है, जिससे हमारी स्किन प्लम्पी प्लम्पी दिखाई देती है, जिससे हमारी स्किन हेल्दी दिखाई देती है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन चम्मच aloevera gel के।
आपने मार्केट वाली ही aloevera gel लेनी है, फ्रेश aloevera gel का इस्तेमाल नहीं करना क्योंकि उसके अंदर बहुत जल्दी बैक्टीरिया पैदा हो जाता है, वो आपके मॉइस्चराइज़र को बहुत जल्दी ख़राब कर देगा। ठीक है जी। आप aloevera gel की क्वांटिटी को कम भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप तीन चम्मच डालोगे तो आपकी ऐसी कंसिस्टेंसी बनकर तैयार होगी, ना तो वो ज़्यादा थिक होगा ना ज़्यादा पतला होगा। ठीक है जी। अब इसको हमने फेंटना है। देखिए, अगर आप इसको क्रीम की तरह बनाना चाहते हो तो आप इसको बहुत ज़्यादा फेंटिए, ये क्रीम बन जाएगी। लेकिन मैं इसका मॉइस्चराइज़र बना रही हूँ तो मैं इसको ज़्यादा नहीं फेंटूँगी, थोड़ा फेंटूँगी तो ये ऐसी फॉर्म में आ जाएगा, जो मॉइस्चराइज़र की फॉर्म होती है सेम उस फॉर्म में आ जाएगा। मेरे पास एक ऐसी खाली स्प्रे बोतल पड़ी थी, मैं अपना मॉइस्चराइज़र इसमें डाल रही हूँ। अगर आपके पास ऐसी कोई बोतल है तो आप ऐसी बोतल में डालिए, अगर नहीं है तो आप इसको इसी कटोरी में ढक कर रख लीजिए, जब आपको ज़रूरत पड़े आप तब उसमें से ले लीजिए। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, जब भी आपने अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करना है पहले अपने फेस को वॉश करना है, ताकि आपके फेस के ऊपर जो धूल मिट्टी है, गंदगी है, वो निकल जाए। क्योंकि ये जो हम मॉइस्चराइज़र अपने फेस के ऊपर लगाएंगे ये हमारी स्किन के डीपली अंदर तक जाएगा। अगर आपके पोर्स खुले होंगे तभी तो आपको उसका फ़ायदा मिलेगा। अगर आप बंद पोर्स के ऊपर अपने मॉइस्चराइज़र को लगाओगे तो आपकी स्किन को फ़ायदा होने की बजाय नुकसान होगा। फेस के ऊपर एक्ने मुहासे हो सकते हैं, पिंपल्स आ सकते हैं, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हो सकते हैं और स्किन की दूसरी अनेक प्रॉब्लम भी आ सकती हैं। इसीलिए पहले अपने फेस को साफ़ करना है, वॉश करना है, उसके बाद ही मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करना है। मैं भी अपने फेस को पहले साफ़ कर रही हूँ। अपने फेस को साफ़ करने के लिए मैंने gulab jal लिया है। अब मेरा फेस साफ़ हो चुका है। अब मैंने इसमें से थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र अपने हाथ पे निकाला है। अब आपने इसको जैसे क्रीम लगाते हो उस तरीके से अपने चेहरे के ऊपर मसाज करनी है ताकि आपका मॉइस्चराइज़र अंदर तक चला जाए, आपकी स्किन को अंदर तक नमी दे। मॉइस्चराइज़र हमारी स्किन के अंदर पानी की कमी को पूरा करता है, जिससे हमारी स्किन हाइड्रेट रहती है। जिन लोगों की स्किन ड्राई है उनको तो मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करना ही करना चाहिए, लेकिन जिन लोगों की स्किन ऑयली है इसका मतलब ये नहीं कि वो मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल नहीं करेंगे, उनको भी मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करना चाहिए। मैंने आपको बताया अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपने क्या-क्या ऐड करना है ताकि आपकी स्किन के अंदर ऑयल और पानी का बैलेंस बना रहे और आपकी स्किन भी हेल्दी दिखाई दे, आपके चेहरे के ऊपर एक्सेस ऑयल ना दिखाई दे। ये एक्सेस ऑयल ही हमारे चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासे लेकर आता है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स लेकर आता है। तो आपकी इस प्रॉब्लम को ये मॉइस्चराइज़र बहुत आराम से दूर कर देगा। और जिन लोगों की स्किन ड्राई है उनके चेहरे के ऊपर बहुत जल्दी से झुर्रियाँ और फाइन लाइंस आ जाती है, इसीलिए उनको तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अपने चेहरे के ऊपर फेस वॉश करने के बाद मॉइस्चराइज़र को लगाना।
ये मॉइस्चराइज़र बहुत ही बेनिफिट देने वाला है आपको, लेकिन आपको इस बात का पता होना चाहिए कि इसमें डाले गए सभी इंग्रेडिएंट आपकी स्किन को सूट करते हैं या नहीं करते। अगर करते हैं फिर तो क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही कमाल हो जाएगा आपके चेहरे के ऊपर। लेकिन अगर नहीं करते या आपको नहीं पता कि इसमें से कौन सी चीज़ आपको सूट करती है कौन सी नहीं, तो आप इसका पैच टेस्ट करके देख लीजिए, थोड़ा सा बना लीजिए और पैच टेस्ट करके देख लीजिए। जहाँ पे आपने इसको लगाया है अगर वहाँ पे ईचिंग होती है या रेडनेस होती है तो इसका मतलब ये मॉइस्चराइज़र आपकी स्किन को सूट नहीं कर रहा, आप कोई और मॉइस्चराइज़र लगाएं। तो आप भी इस प्यारे से मैजिकल से मॉइस्चराइज़र को बनाएं, इसके बेनिफिट्स उठाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।